नमस्कार, स्वागत है आपका the News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। दिल्ली में हुए शराब घोटाले को लेकर दिल्ली में लग चुके हैं arvind kejriwal के कई पोस्टर, जिस पर अब aam aadmi party सरकार की मंत्री आतिशी सिंह मार्लेना की बौखलाहट सामने आई है। तो वहीं दूसरी तरफ arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर सवाल उठाने वाले अमेरिका के भी दोहरे रवैये को लेकर अब उठने लगे हैं सवाल के एक तरफ arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर अमेरिका के जो प्रवक्ता है मैथ्यू मिलर, उन्होंने केजरीवाल पर उठाया सवाल। तो आखिरकार पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की गिरफ्तारी को लेकर क्यों चुप था अमेरिका? क्योंकि अब इन तमाम तर्कों को लेकर जो है वो अमेरिका को, अमेरिका पर सवाल उठने लगे हैं। और बात करें अगर हम दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की, तो देखिए जहां एक तरफ कोर्ट में arvind kejriwal की लगातार मुश्किलें बढ़ रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ आज दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी सिंह मार्लेना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर और इसी दौरान उन्होंने मीडिया से बात की और जब मीडिया ने तमाम सवाल arvind kejriwal को लेकर आतिशी सिंह मार्लेना से पूछे हैं तो उन्होंने कहा है कि हमने छह दिन पहले जो है वो इलेक्शन कमीशन से शिकायत की थी कि किस तरीके से BJP ने दिल्ली में मुख्यमंत्री arvind kejriwal के खिलाफ पोस्टर लगाए हैं और इनके खिलाफ हम एक्शन लेने के लिए अपनी टीम के साथ फिर एक बार चुनाव आयोग के पास गए। पर यह हमारे लिए काफी ज्यादा चिंता का विषय है कि छह दिन के बावजूद भी अभी तक जो है वो पोस्टर चिपकाने वाले लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं हुई है। देखिए ये वही aam aadmi party है और ये वही आतिशी सिंह मार्लेना है जो कि आज arvind kejriwal की तस्वीरों को लेकर ये कह रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी या फिर लोकसभा चुनाव से पहले दिल्ली में चिपकाई गई तस्वीरों को लेकर जो है वो एक
पोस्टर्स में उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी की फोटो तक का उपयोग किया है। हमने, हमारी लीगल टीम ने छह दिन पहले इन आपत्तिजनक होर्डिंग्स की शिकायत करी थी और आज हम सीईओ दिल्ली से मिलके आए हैं। ये हमारे लिए बहुत चिंता का विषय है कि छह दिन बीत गए हैं, लेकिन अभी तक भारतीय जनता पार्टी के आपत्तिजनक होर्डिंग्स पे, पोस्टर्स पर कोई एक्शन नहीं हुआ है। ये इसलिए भी चिंता का विषय है क्योंकि आज के दिन जो चुनाव हो रहा है, जो लोकसभा चुनाव हो रहा है, उसमें लेवल प्लेइंग फील्ड पर बहुत सवाल उठ रहे हैं।
नंबर वन, इस देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि चुनाव की घोषणा के बाद एक सिटिंग मुख्यमंत्री एक राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय कन्वीनर को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये इस देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक ऑपोजिशन पार्टी, एक प्रमुख ऑपोजिशन पार्टी के बैंक अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है। ये इस देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि चुनाव के दौरान income tax department political parties को नोटिस भेज रहा है। ये पहली बार हुआ है कि चुनाव के दौरान चार दिन तक aam aadmi party के ऑफिस को सिक्योरिटी के नाम से नाम पर बैरिकेड से बंद कर दिया जाता है। तो आज ये पूरे देश की चिंता है कि क्या इस लोकसभा चुनाव में हर पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है कि नहीं मिल रही, क्योंकि छह दिन में अगर कुछ पोस्टर और कुछ होर्डिंग पर एक्शन नहीं होता तो बड़ी समस्याओं का क्या समाधान है। देखिए, आज हम सीईओ दिल्ली से मिलके हम मिले हैं, पंकज गुप्ता जी जो हमारी पार्टी के नेशनल सेक्रेटरी हैं, हमारी लीगल टीम के सदस्य और मैं, और हमें आश्वस्त किया गया है कि एक्शन होगा, लेकिन अगर फिर भी नहीं होता है तो फिर हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से टाइम मांगेंगे। ये भी हमारे लिए चिंता का विषय है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया आजकल टाइम भी नहीं देता है विपक्षी पार्टियों को। तो ये जो लोकसभा का चुनाव है ये बहुत दुखद कारणों के लिए, बहुत गलत कारणों के लिए एक ऐतिहासिक चुनाव बन रहा है। मैं इलेक्शन कमीशन को भी याद कराना चाहूंगी कि इस देश के संविधान ने आपको एक जिम्मेदारी दी है, इस देश में लोकतंत्र को बनाए रखने, बचाए रखने की जिम्मेदारी दी है, और हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन किसी एक राजनीतिक दल का, केंद्रीय सरकार का एक हथियार बन के नहीं रह जाए। देखिए, arvind kejriwal जी को भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने झूठे आरोपों पर गिरफ्तार किया है। आज arvind kejriwal भारतीय जनता पार्टी की तानाशाही के खिलाफ जो संघर्ष चल रहा है उस संघर्ष के प्रतीक हैं। इसलिए arvind kejriwal जी की जो फोटो है, चाहे हमारा पार्टी ऑफिस हो, चाहे हमारा कार्यालय हो, उनकी फोटो इस बात का प्रमाण है, इस बात को याद दिलाने के लिए है कि जो आज संघर्ष चल रहा है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, ये स्वतंत्रता संग्राम से कम नहीं है। एक समय ऐसा था जब देश के लोग अंग्रेजों के खिलाफ लड़ा करते थे। आज एक समय ऐसा आ गया है जब भारतीय जनता पार्टी की तानाशाही के खिलाफ लड़ना पड़ रहा है और वही arvind kejriwal जी कर रहे हैं।
नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो aam aadmi party की छवि पर पड़ रहा है। पर वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की तमाम तस्वीरें किस तरीके से aam aadmi party और अन्य पार्टियों के द्वारा सोशल मीडिया पर डाली जाती हैं, आज इन तमाम चीजों को लेकर भी जनता जो है वो Atishi Marlena और aam aadmi party से सवाल पूछ रही है। जहां एक तरफ arvind kejriwal की शराब घोटाले में तमाम पोस्टर्स को लेकर आज Atishi Marlena की बौखलाहट सामने आई है, तो वहीं दूसरी तरफ मीडिया ने भी आतिशी सिंह से ये सवाल पूछ लिया कि किस तरीके से भगत सिंह के साथ तस्वीर जो है वो arvind kejriwal की टंगी हुई है, जिस तरीके से आज सुनीता केजरीवाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस और वीडियो में जो है वो तस्वीर दिखाई दे रही है, जिस पर BJP जो कि दिल्ली में विपक्ष की भूमिका में है वो भी सवाल पूछ रही है और उस पर जवाब देते हुए आतिशी सिंह मार्लेना ने कहा है कि वो तस्वीर इसीलिए हमने बीच में लगाई है क्योंकि arvind kejriwal भी उसी तरीके से देश की Modi सरकार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, जिस तरीके से हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने देश की आजादी के लिए अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। इस तरीके से लंबी चौड़ी बातें जो हैं वो आज आतिशी सिंह मार्लेना की तरफ से की गई और फिर एक बार चुनाव आयोग के को लेकर जो है वो सवाल उठाया गया। और देखिए, अगर हम बात करें इसी बीच अमेरिका को लेकर, तो जिस पत्रकार ने पहले जो है वो अमेरिका में लगातार केजरीवाल को लेकर सवाल उठाया था, उसके बारे में हमने आपको पहले ही बताया था कि जिस पत्रकार ने जर्मनी से लेकर अमेरिका में arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर सवाल उठाया वो बांग्लादेशी पत्रकार था अयाज। और आज इन्हीं तमाम तथ्यों को लेकर अमेरिका के भी दोहरे रवैये से पर्दा उठता हुआ नजर आ रहा है कि जब पड़ोसी मुल्क यानी कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को जेल भेजा जाता है, तब यही अमेरिका जो है वो चुप रहता है और ये कहता है कि ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, वो अपने देश के अंदर क्या कर रहे हैं इसमें अमेरिका जो है वो दखल नहीं देगा। और ये वहां के विदेश मंत्रालय के जो प्रवक्ता हैं मैथ्यू मिलर, उनकी तरफ से बयान दिया गया था। और आज जब फिर एक बार कॉन्फ्रेंस करके इस तरीके के मुद्दों को उठाया गया तो भारत के पत्रकार की तरफ से ये सवाल भी पूछा गया कि दो तरीके का रवैया क्यों, जब arvind kejriwal की गिरफ्तारी होती है तो भारत की न्यायिक एजेंसियों को लेकर कहा जाता है कि लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, वो निष्पक्ष तरीके से होने चाहिए, इस तरीके की बातें जो हैं वो यूएन में की जाती हैं, अमेरिका में की जाती हैं, तो फिर आखिरकार पाकिस्तान में इस तरीके का रवैया क्यों नहीं अपनाया गया था। देखिए, अगर हम बाहरी विदेशी ताकतों की बात करें तो पहले जर्मनी और फिर उसके बाद अमेरिका और फिर यूएन में जो सवाल उठाए गए थे arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर, इस पर भारत की सरकार जो है वो पहले ही जवाब दे चुकी है, क्योंकि भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने जो है ये विदेशी ताकतों को लेकर जिस तरीके से भारत में हस्तक्षेप करने की कोशिश की जा रही है या फिर arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर जो सवाल उठाए गए उस पर पहले ही भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर की तरफ से जवाब दिया गया। और देखिए, जर्मनी, अमेरिका और यूएन की टिप्पणी के बाद पर ध्यान दिलाने के लिए पिछले ही मंगलवार को जो है वो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मर्यादा शब्द का इस्तेमाल किया था और उन्होंने कहा था कि संप्रभु राष्ट्र के रूप में हमें एक दूसरे के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह तक कहा था कि पुरानी और हानिकारक ये आदतें हैं और ये पुरानी आदतें और ये बुरी आदतें हैं। मैं देशों के बीच मर्यादा शब्द का इस्तेमाल करता हूं। हम संप्रभु देश हैं और एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप हमें कभी नहीं करना चाहिए। यहां पर भारत के यानी कि हमारे देश के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बिना किसी देश के नाम लिए उन्होंने सीधे शब्दों में जो है वो ये बात कही थी कि किसी भी देश के आंतरिक मामलों में जो है वो अन्य देशों को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। और इसी बात को लेकर आज देश की जो जनता है वो भी सोशल मीडिया के माध्यम से अपनी राय रखती हुई नजर आ रही है, क्योंकि भारत के कई ऐसे मुद्दे रहे हैं जिनको लेकर विदेशी ताकतें एक्टिव नजर आई हैं, चाहे फिर वो arvind kejriwal की गिरफ्तारी हो या फिर इससे पहले भारत सरकार के द्वारा कई ऐसे कानून हो जो कि देश में लाए गए हो, चाहे फिर वो धारा 370 हो या फिर सीएए हो या फिर कश्मीर का मुद्दा कई बार यूएन में उठाया जाना हो, जिसको लेकर कई बार भारत सरकार का ये रुख स्पष्ट रहा है कि ये तमाम मुद्दे भारत के आंतरिक मुद्दे हैं और यहां पर सरकार और जो न्याय प्रणाली है, क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है तो वो देश जो है वो संविधान के हिसाब से चलता है और यहां पर हमें अन्य देशों का हस्तक्षेप नहीं चाहिए। और यही बड़ी बात जो है वो पिछले ही दिनों देश के, अ, विदेश मंत्री एस जयशंकर की तरफ से कही गई थी। और देखिए, भारत के मुद्दों को लेकर हमेशा विदेश में उठाए जाने को लेकर विपक्ष पर कई बार हमला जो है वो देश की जनता के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी ने भी बोला है, चाहे फिर वो राहुल गांधी हो या फिर अन्य पार्टियों के वो नेता जो कि भारत के मुद्दे को लेकर हमेशा विदेशों को बोलने के लिए अग्रसर करते हैं और ये कहते हैं कि उन्हें हमारे देश के मामलों में हस्तक्षेप करना चाहिए, जिसको आज भारत की जनता भी स्वीकार नहीं करती है। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए।